हलो दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल आईरुवेदिक टिप्स में आप सभी का एक बार फिर से में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको आखों के रोग में अमरूद का एक आईरुवेदिक प्रियोग बताने जा रहा हूँ बताने से पहले दोस्तो मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आज ही से सब्सक्राइब कर ले इसके साथ ही में दोस्तो नीचे दिये गए बैल आइकन को आप दबाना ना भूले ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूँ तो वो आप तक पहुँच सके तो चलिए दोस्तो आब बात करते हैं उस आयर्वेदिक प्रियोग के बारे में दोस्तो अमरूद का सेवन बहुत ही गुणकारी है इसके सेवन करने से अनेक बिमारियों का नाश होता है अमरूद का सेवन करने से सभी तरह के मू के रोग जैसे की दांतों का हिलना, मू के छाले, मू से दुरगंद आना, कबज, गैस की समस्या, अफारा, पागलपन, हैज और आखों के सभी रोग बहुत जल्द ठीक हो जाते हैं। इसके प्रयोप करने से आखों का आना, आखों की लाली, आखों में पानी आना या फिर आखों में दर्ध होना अधी सभी तरह की जो समस्याएं हैं उनसे आपको मुक्ती मिल जाएगी। एक आजवेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों इस प्रयोग के लिए आपको चाहिए अमरूद की कोमल पतियां। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ अमरूद की कोमल पतियां। तो करना क्या है? आप सबसे पहले अमरूद के पेड़ से कोमल पतियों को तोड़कर इन कब इसको आप बारिक बना लें, जैसे कि चटनी को आप बना लेते हैं, एक पेश त्यार कर लेते हैं, वैसे ही. इसको बनाने के बाद इन्हें आप आँखों की पलकों के उपर और इसके आसपाद सभी जगा पर लगा लें. लगाने के बाद दोस्तों, आप कुछ समय तक आराम करें, इन्हें आप 15-20 मिनिट तक लगा के रखें, उसके बाद आँखों को ठंडे पाने से आप धोलें, इसको आप दिन में कम से कम 3-4 बार प्रयोग करें, इसको प्रयोग करने से आँखों के बताये गए सभी रोग प्रयोथी सरल है, और कह सकते हो कि यह बिल्कुल मुफ्त है, आपके आस पास कहीं ना कहीं आपको अमरूद का पेड़ मिल ही जाएगा, तो अगर आँखों की कोई भी किसी भी तरह की कोई समस्या हो, तो आप अमरूद के कोमल पत्तों को लेकर इसका प्रयोग कर सकते हो, औ और आँखों की समस्यां से मुक्ति पास सकते हो, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ नई जानकारियों के साथ, कुछ न नए आरवेदिक प्रियोक के साथ, तब तक के लिए, थैंक यू